हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, अगर आपने NEET 2022 का एग्ज़ाम दिया है तो आपके लिए आज तक की सबसे बड़ी खुशखबरी दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, एनएमसी बिल 50 परसेंट प्राइवेट सीट्स की फीस जो है ऑन गवर्नमेंट फीस पर होगी। ये दोस्तों ऑफिशियल नोटिस हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। सभी डीम्ड और प्राइवेट कॉलेजों को एनएमसी की तरफ से ये नोटिस भेज दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, कट ऑफ इससे बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, बिलो 500 भी आपको जो है कॉलेज मिलने के चांस रहेंगे अगर आप जनरल कैटेगरी या फिर अन्य कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि दोस्तों ऑप्शंस बीडीएस के भी हैं, ऑप्शंस बीएमएस के भी हैं। सबसे पहले दोस्तों बिना देर किए मैं आपको ऑफिशियल नोटिस दिखाना चाहूँगा। ये देखिएगा दोस्तों, ये एनएमसी का नोटिस है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। To all the deemed university, subject है guideline for determination of fees and all other charge in respect of 50% of the seats in private medical institution and deemed to be universities gone under the NMC Act 2019. Sir, I am directed to inform that an office memorandum had been issued regarding guideline for determination of fees and all other charges in respect of 50% of the seats in private medical institution and deemed to be universities gone under the NMC Act. Wide OM NMC US Fee Regulation Committee 2122 dated 3 February 2022, copy enclosed, and to say that the fee regulation guideline are mandatory as per NMC Act 2019. ये देखिए लाइन यहाँ पर important, would be applicable for student who will be admitted through NEET 2022 UG and PG. Accordingly, all the deemed by university are requested to comply with the above referred OM dated. तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये 22 जुलाई का नोटिस है दोस्तों, और सभी डीम्ड यूनिवर्सिटी के साथ साथ प्राइवेट कॉलेजों को भी ये बोल दिया गया है कि वो अपना फीस स्ट्रक्चर 50% गवर्नमेंट, जो 50% सीट्स है प्राइवेट कॉलेजों की, उसका फीस स्ट्रक्चर जो है वो गवर्नमेंट फीस के इक्वल कर लें। और ये नीट यूजी 2022 और नीट पीजी 2022 के स्टूडेंट्स के लिए लागू होने वाली है दोस्तों। तो फाइनली ये डाउट दूर हो गया होगा दोस्तों कि अब की बार से लागू होगा ही होगा। तो कट ऑफ दोस्तों ज़्यादा नहीं तो 20 से 30 नंबर आप कम मान लीजिएगा। साथ में दोस्तों अगर आपके 500 नंबर भी आ रहे हैं तो आप बीडीएस में एडमिशन भी यहाँ पर ले पाएंगे। जनरल कैटेगरी में बात कर रहा हूँ दोस्तों, और अन्य कैटेगरी के तो कट ऑफ और भी ज़्यादा कम जाएगी। इसलिए दोस्तों हम जो है आपको नेक्स्ट वीडियो में कट ऑफ भी बता देंगे कि एनएमसी बिल के बाद कट ऑफ क्या रह जाएगी आपकी स्टेट वाइज और ऑल इंडिया। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.